मित्रों, समाज में चमत्कार दिखाकर आध्यात्मिक क्षेत्र से लाभ लेने वाले जो गुरु होते हैं या जो पाखंडी होते हैं, वो कैसे ये सब कर पाते हैं और हम इनके विश्वासों में कैसे फंस जाते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। जैसे कि एक कोई गुरु कहने वाला होता है, वो बताता है कि किसी के आँख को देख के मैं उसका कैंसर तक ठीक कर सकता हूँ, या कहता है उसके बॉडी के किसी भाग में टच करके मैं उसका सभी रोग ठीक कर सकता हूँ। ऐसे लोग सभी धर्मों में दिखाई पा दिखाई देते हैं। हिंदू में गुरु के नाम में होंगे, ऐसे कोई माला डालेंगे और तिलक जैसा लगा लेंगे और ऐसा गेरुआ वस्त्र पहनेंगे और कहने लगेंगे मैं किसी के आँख को भी देख के उसका रोग ठीक कर सकता हूँ। क्रिश्चियनिटी में भी ऐसे पास्टर होंगे जो जगह जगह पर बताएंगे मैं किसी मृत व्यक्ति को भी जिंदा कर सकता हूँ या अपांग व्यक्ति को भी मैं ठीक कर सकता हूँ। वो फिर करके दिखाता भी है, ऐसा नहीं कि वो कहता ही है। हैं, ये गुरु लोग ऐसा करके दिखाते भी हैं और इसके प्रमाण बनने वाले लोग भी होते हैं जिनको सचमुच वो बीमारी ठीक हो जाती है और उसके कारण उनका प्रचार हो जाता है और बहुत लोग उन पर विश्वास करते हैं और उनके पास आते हैं। तो ऐसे भी लोग होंगे जो आपको कहेंगे कि आपका हस्तरेखा देख के, आपका कुंडली देख के आपके भविष्य में क्या होने वाला है मैं बता सकता हूँ। ऐसे ज्योतिष भी बहुत लोग होंगे, ऐसे बाबा जी भी होंगे जिसको अपने को एक हज़ार आठ कहेंगे। वो आपको ये कहेंगे कि आपने जो भी अभी तक पाप किया है, गलत काम किया है, उसको वो धो देंगे, है, उससे वो अलग कर देंगे, उसको आशीर्वाद देंगे या कुछ करेंगे। ऐसा आशीर्वाद का व्यापार करने वाले होते हैं, है ना। और इनमें से ऐसे भी होंगे जो बौद्धिक रूप से, दार्शनिक रूप से, आ, पंडित के रूप से अध्यात्म को व्याख्या करेंगे, है ना। अध्यात्म का व्याख्या करेंगे और आपको कहेंगे ये सुन लो, ये सुन के तुम्हारा अज्ञान मिट जाएगा, है। तो ऐसे बहुत लोग होंगे और इसमें भी फंसने वाले लोग बहुत होंगे। तो पहली बात इसमें ये समझनी है, ये सभी लोग एक ही कैटेगरी के होते हैं। ये जो आँख देख के किसी का बीमार ठीक करने वाला व मृत व्यक्ति को जिंदा करने वाला जैसा बता रहा होता है, ऐसे ही प्रवचन देने वाले भी इस ज्ञान को तुम सुन लो और तुमको हो जाएगा, इस तरह कहता है। वो एक ही कैटेगरी के है। सभी का एक ही सिद्धांत है, चमत्कार करना है, कुछ करके दूसरे को प्रभावित कर लेना है, उसका विश्वास जीत लेना है। और विश्वास करने के लिए हम तैयार हुए बैठे हैं, इसलिए हमको कोई भी लूट सकता है, क्योंकि हम अनेक चीज़ों पर विश्वास करते हैं। तो जिन चीज़ों पर हम विश्वास करेंगे उन्हीं चीज़ों को ये लोग कहेंगे कि वो ठीक कर सकते हैं, तो आप फिर इनके जाल में पड़ जाएंगे। इसलिए यहाँ झूठी बीमारी और झूठा इलाज का व्यापार चलता है। असल में बीमारी होती नहीं। ये लोग जिनका बीमारी ठीक करते हैं, वास्तव में उन लोगों का बीमारी है ही नहीं, उनको लगता है कि उनकी बीमारी है, ये लगने की बीमारी है। जैसे ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो अपने को बीमार मानते हैं, है ना। कोई कहता है कि मुझे कुछ डायबिटीज हो गया, या कोई कहता है मुझे कैंसर हो गया, वो मानता है मन मन में। या कोई मानेगा कि मुझे कोई सर्दी जुकाम ज्वर इत्यादि हो गया। तो ऐसे शक की बीमारी जो होती है इसका इलाज नहीं होता है, सच का इलाज नहीं होता है, इसका झूठ का ही इलाज होता है, है ना। तो आपका जो विश्वास है उस विश्वास को तोड़ना है, इसका इलाज यही है। आपका विश्वास ये है कि आप मानते हो मैं बीमार हूँ। अब आपका विश्वास कैसे तोड़ें? डॉक्टर अगर चेकअप करके देख लें तो कोई बीमारी है नहीं आपका, डॉक्टर तो कहेगा तुम्हारे पास कोई बीमारी नहीं है। तो आप उन बात को मानेंगे नहीं, क्योंकि आप तो मानते हो कि आप तो अनुभव करते हो कि आप तो बीमार हो। तो तुम्हारे पास बीमारी नहीं है कहना उपचार करना नहीं हुआ फिर, क्यों उसका समस्या समाधान तो नहीं हुआ, वो तो बीमारी का अनुभव कर रहा होता है ना। तो उसको ये कहना होगा कि जो तू कहता है बीमारी ऐसी है, इसको ये कहते हैं, इसकी ये रोग ठीक हो जाता है और इसकी दवाई भी है, तो ये दवाई खा ले ठीक हो जाएगा, इस तरह उसको कहना होगा। और डॉक्टर ऐसे लोगों को जो औषधि देते हैं, उनका जो रेमेडी करते हैं, तो उसको प्लेसिबो इफेक्ट कहते हैं। प्लेसिबो, प्लेसिबो का अर्थ है वो कुछ औषधि नहीं है, है ना, वो शक्कर की गोली है। मगर जो बीमार है वो अपने को मानता है कि बीमार है, तो उसको अब ये कहना होगा कि तू सच है ये औषधि, तू ये खा ले। तो औषधि बीमारी भी झूठ है, औषधि भी झूठ है, मगर ये काम कर जाती है। तो ऐसे ही नियम के द्वारा सोसाइटी में ये जो लोग होते हैं धर्म के नाम पे, अध्यात्म के नाम पे व्यापार कर रहे होते हैं और आपको चूस रहे होते हैं। मगर इनको भी दोष क्या देना, क्योंकि हम खुद ही इस गलत विश्वास पर जीते हैं। तो पहले तो हमारा जो विश्वास है वही गड़बड़ है, तो वहाँ से निकलता है बाहर के। बाहर के गुरु तो बाद में आएंगे, पहले तो हम ही मानेंगे ना, हम ही अपने को या बीमार मानेंगे या अज्ञानी मानेंगे या पापी मानेंगे या असुरक्षित मानेंगे। हमारा मानना कि मैं ठीक नहीं हूँ, ये मूल बीमारी है, है ना। हम अपने को ठीक नहीं मानेंगे और फिर ये मानेंगे, कोई मानेगा मैं बीमार हूँ, कोई मानेगा मैं अज्ञानी हूँ, कोई मानेगा मैं पापी हूँ, कोई मानेगा असुरक्षित हूँ, है ना। तो जो मानेगा मैं बीमार हूँ, तो उन लोगों को ऐसे लोग जो आँख में आँख डाल के बीमारी ठीक करते हैं या स्पर्श के द्वारा रोग ठीक कर देते हैं, तो ऐसे गुरु के पास ये जाएंगे, ये दोनों के बीच लेना देना होगा। इसके पास भी कोई बीमारी नहीं है और उसके पास भी कोई <laughs> इलाज नहीं है, है ना। इसीलिए ये पास्टर जैसे लोग मृत व्यक्ति को जिंदा करके भी दिखा देते हैं। तो ये सब ये चमत्कार कर रहे होते हैं और इस इस व्यापार को हम अच्छे से देखते नहीं। ये व्यापार ऐसे चल रहा है कि जो लोग अपने को मानते हैं मैं बीमार हूँ और असल में बीमार नहीं है, वो लोग इनके पास ठीक हो जाते हैं। और असंभित बात ये कि ये लोग किसी भी हॉस्पिटल में ठीक नहीं हो, नहीं हो पाते हैं। जो लोग अपने को इसे जो कहते हैं ना, बहुत हॉस्पिटल हॉस्पिटल में गया कहीं ठीक नहीं हुआ और इस गुरु के पास आया और ठीक हो गया, ऐसे कहते हैं ये लोग, हैं ना। तो इसका अर्थ है कि उसकी उसका वो बीमार बीमारी जो है वो सच नहीं थी। वो मानता था कि मैं बीमार हूँ और हॉस्पिटल में जाता था, जहाँ भी जाता था चेकअप होता और वहाँ कुछ बीमारी दिखा दिखाई नहीं पड़ती है, और डॉक्टर उनको कोई बीमार नहीं है ऐसे कह के आ, भेज दे देगा, कोई उससे चूस लेगा, फिर वहाँ से भी ऐसा वैसा और दवाइयाँ देकर, और जो भी दवाइयाँ वो खाएगा उससे उसकी बीमारी ठीक होने वाली नहीं है। तो ये लोग फिर अंतिम उपाय के रूप में ऐसे गुरु के पास जाएंगे और यहाँ ये लोग ठीक हो जाएंगे, नहीं, क्योंकि ये इनके पास भी कोई सच का सच इलाज तो नहीं है। ये भी आपको झूठ, आप भी झूठ कह रहे हो मैं बीमार हूँ, ये भी झूठ कह रहा है कि मैं तुझे टच करके ठीक कर सकता हूँ, है। तो इसलिए सभी लोग वहाँ जाकर ठीक नहीं होते ना। आप देखिए, जो गुरु बन के बैठा हुआ होता है वो दूसरे का बीमारी ठीक करता है, मगर जब वो खुद बीमार पड़ जाता है तो वो हॉस्पिटल जाता है। उसका परिवार में कोई बीमार हो जाता है तो वो लोग हॉस्पिटल जाते हैं, हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि उसने उसको पता है कि जो लोग उनके पास बीमारी के रूप में आते हैं वो असल में बीमारी नहीं है, है ना। वो मानते हैं कि बीमार हूँ इसलिए उनको ठीक कर पाता, मगर उसके परिवार में और उसको अगर हो गया कुछ शारीरिक समस्या तो उसको तो पता होगा ये तो सच की ही बीमारी है, तो हॉस्पिटल जाएगा वो, है। और इनके पास आने वाले लोगों में फिफ्टी परसेंट को ये होगा, फिफ्टी परसेंट को नहीं होगा, क्योंकि सभी बीमार ऐसा ऐसे नहीं होंगे जो मान जो शक के बीमार है। वास्तविक बीमार भी वहाँ जाएंगे और उनको वो ठीक नहीं होगा और वो कहेंगे ये बाबा पाखंडी है, और इन्हीं के कारण इन बाबाओं का फिर पर्दाफाश हो जाता है। कितने बाबा है अभी देखें ऐसे कोई जेल में पड़े हैं। तो मैं बीमार हूँ ऐसा नहीं कहने वाले, मगर मैं अज्ञानी हूँ ऐसे कहने वाले बहुत लोग होंगे। और इन लोगों को ऐसे पंडित, शास्त्री, ये प्राध्यापक, ये दार्शनिक हैं, ये अपने को डॉक्टर लिखवाने वाले और अपने को धुरंधर पंडित मानने वाले जो होते हैं, ये लोग इनको लूटते हैं फिर। और इसमें बीमार, बीमारी क्या है, मैं अज्ञानी हूँ, हम मानते हैं अपने को मैं अज्ञानी हूँ, और अपने को अज्ञानी हूँ मानेंगे और फिर ये लोग कहेंगे ठीक है भाई ज्ञान यहाँ से ले ले, है तो तेरा समस्या ठीक हो जाएगा। ये एक रोग ही है, ये भी मानसिक रोग है। अपने को मैं अज्ञानी हूँ मानना, ये मैं ठीक नहीं हूँ मानना, मैं टैलेंट नहीं हूँ मानना, ये एक मानसिक रोग होता है, है ना। ये भी ऐसे ही होते हैं जैसे मैं शारीरिक रोग लगा है मुझे, है ना, मैं शारीरिक रोगी हूँ मानते हैं, ऐसे ही मैं अज्ञानी हूँ मानना भी। और अज्ञानी हूँ भी नहीं कहे कि मैं पापी हूँ कहने वाले होंगे, तो उनको ये पुजारी, ये यज्ञ हवन करवाने वाले ब्राह्मण, है ना, एक हज़ार आठ इत्यादि बाबा, ये लोग इनका फिर आ, हरण कर लेंगे, नहीं। बीमारी इसमें ये होगी मैं पापी हूँ और इनका उपचार ये होगा कि ठीक है भाई धो ले, तो गंगा में आ, बाबा बाबा के एक हज़ार आठ बाबा के पास बैठ जा और आशीर्वाद ले ले। ये आशीर्वाद का व्यापार है। वो आशीर्वाद झूठ है, वो बीमारी भी ठीक झूठ है, मगर हमको लगता है कि ठीक होता है क्योंकि हम अपने को पापी मानते हैं ना। पापी मानेंगे तो फिर ये एक हज़ार आठ या ब्राह्मण इत्यादि के पास जाएंगे और वो कहेंगे तू पापी है, मगर तू इस तरह पूजा पाठ अनुष्ठान इत्यादि कर ले तो तेरा पाप धुल जाएगा। और हम इसमें विश्वास करते हैं और वो हम करेंगे और करके हमको थोड़ा आनंद का अनुभव होगा, तो है थोड़ा पाप धुल गया जैसा लगेगा। जैसे उस बीमारी, शारीरिक बीमारी को प्लेसिबो दवाई खाने के द्वारा ऐसा लगता है कि ठीक होगा मैं, ऐसे ही इनको भी लगेगा ठीक होगा। इस तरह इनका व्यापार चलेगा। और मैं असुरक्षित हूँ कहने वाले होंगे बहुत। तो इन बीमारियों को ये भविष्य का बीमारी भविष्य का रोग है, ये भविष्य रोग है। तो कल क्या होगा मेरा, इस तरह सोचने वाले जो होते हैं, तो इन लोगों को फिर ये ताबीज देने वाले, झाड़ फूक करने वाले और ये ज्योतिष है, ये लोग इनका हरण कर लेंगे। ये मानेंगे अपने को कि मेरा क्या होगा, और ज्योतिष कहेगा ठीक है भाई देख लेता हूँ तेरी कुंडली और बता देता हूँ तो क्या होगा, इसलिए तू योजना कर ले अच्छे से और तू सुरक्षित हो जाएगा, हैं। तो इस तरह इनका व्यापार यहाँ चलता है। मगर इनमें जो वास्तविक बुद्ध होते हैं, जो ओशो होते हैं, कृष्णमूर्ति होते हैं, तो ये लोग क्या करते हैं? क्या वो ऐसे ही व्यापार करते हैं लोगों का? अगर ऐसा लोगों का ये लोग व्यापार करें करते हैं तो ये लोग भी इन जैसे ही पापी है। ये सभी लोग पापी है, क्योंकि यहाँ शोषण चल रहा है, यहाँ आपको धोखा दे रहा है, आपको कुछ हुआ नहीं है मगर ये लोग कह रहे हैं कि तुझको आप मानते हो कुछ हुआ है और ये उसी का फायदा उठाते हैं। हाँ हाँ तुझको हुआ है इसलिए तू ठीक होना चाहता है तो तू मुझे पैसा दे या ये अनुष्ठान कर, हैं, इत्यादि ये लोग कहते हैं। और क्या बुद्ध और ओशो भी हमको यही कहते हैं? जो सच्चे गुरु होंगे वो ये कहेंगे आपको कि आप जो अपने को मानते हो, मैं या बीमारी हूँ या अज्ञानी हूँ या पापी हूँ, असुरक्षित हूँ, ये आप मानते हो, ये आप हो नहीं, ये सच बात है ना। तो असली गुरु आपको धोखा नहीं देगा, वो आपका शोषण नहीं करेगा, आपको चूस नहीं लेगा, वो वो आपको सहयोग करेगा, है। आपका जो समस्या है उसका समाधान करवाने के लिए वो सहयोग करेगा। और लोग जो होंगे ये वो सहयोग नहीं करेंगे, वो आपका शोषण करेंगे, वो आपका बीमारी से उनका लेना देना नहीं है, वो तो आपसे अपना फीस ले लेंगे, है ना। तो ओशो या बुद्ध हमको मैं क्या हूँ ये रिसर्च करना सिखाएंगे, इसका ध्यान करना सिखाएंगे, है ना। मैंने कहा मैं बीमार हूँ या अज्ञानी हूँ, मैं पापी हूँ, असुरक्षित हूँ, ये दूसरा नंबर है। उससे पहला नंबर है मैं हूँ। तो यहाँ गलत है। जब हम कहते हैं अपने को मैं हूँ तो फिर हमको ये कहना होगा बीमार हूँ, अज्ञान हूँ, पापी हूँ, क्योंकि मैं का होना सत्य नहीं है। मैं का होना झूठ विश्वासों पर आधारित होता है। इसलिए मैं बीमार ही होगा, और उसकी बीमारी बहुत तरह की होगी, शारीरिक रूप में होगी, मानसिक रूप में होगी, भविष्य के रूप में होगी, पाप धर्म के रूप में होगी, है ना। तो मैं ये हूँ कहने से पहले पहला नंबर में आएगा मैं हूँ, तो वहाँ पर जाना है। और क्या मैं हूँ?
कि नहीं हूँ, इसको ध्यान करना है। अगर मैं हूँ कुछ तो ये सब बात सही है। फिर धामी झाँक्री वाले, ये पास्टर लोग, ये डॉक्टर आनंद स्वामी एक हज़ार आठ, ये जो भी लोग हैं सभी सच है फिर, हैं। अगर मैं हूँ तो। अगर मैं नहीं हूँ, ऐसे ही मान मानता हूँ कि मैं हूँ, तो फिर ये सभी लोग झूठ है, क्योंकि आप ही झूठ हो, हैं। तो उसका रिसर्च करने के लिए उस और बुद्ध हमको प्रेरित करते हैं और वही सच्चे गुरु होते हैं।